यहां दी गई जानकारी, जियोतिश पर आधारित है, तथा केवल सूचनक ले दी जा रही है, TV9 Digital इसकी पुष्टी नहीं करता है, यहां बताये गए किसी भी उपाय को करने से पहले संबंधित विशय के एक्सपर्ट से निजी तौर पर सलह अवश्य लें नमस्कार, आस्ट्रो साइंस में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अंजली, मेरे साथ हैं इस कारिक्रम में आस्ट्रो साइंटिस्ट गुरुदेव जीडी वश्रश जी, सर आपका बहुत स्वागत है ताता खुश्य देव, मातरानी सुखी रखे हर व्यक्ति चाता है कि उनका पर्स, यानिकी वॉलेट हमेशा पैसों से भरा रहे लेकिन कई बार ऐसे स्थिती बन जाती है कि आपको तंगी का सामना करना पढ़ता है कुछ लोगों को तो जादा मेहनत करने के बाद भी बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है उनके पास हमेशा धन की कमी बनी रहती है पर्स में रखी वस्तूओं का जीवन और धन पर काफी प्रभाव पड़ता है पर्स में कुछ खास चीजों को रखने से बरकत होती है ऐसे में ये जाना बहुत जरूरी है कि हमें अपने पर्स में क्या रखना चाहिए और क्या नहीं जोतिश शास्तर के मताबिक ऐसे कई उपाएं हैं जिन्हें करने से आपकी सभी मुश्किले दूर हो सकती है जानिए पर्स से जुड़े कुछ उपाएं के बारे में गुर्देव के माधिम से इसके साथ ही आपकी राशी के पूरे दिन का हाल भी आजन जानेंगे गुर्देव से तो सबसे पहला सवाल गुर्देव पर्स में क्या रखना अशुब होता है जिसकारण पर्स में पैसा आता तो है लेकिन बच्टा लेंगे पहले मैं आपको लाल की रापा एक लॉक लेकर तो और ये सीधा सम्मन्द जो है पर्स के साथ ही है कहते हैं नौवे घर से यानि कि भागे सान से बादल उठते हैं दस्वे घर यानि कि जनमकुली के दस्वे घर से वो पानी भरते हैं दूसरा घर जनमकुली के दूसरे घर के पहाड से टकरा करके ये वर्शा करते हैं और चौथे घर के अंदर फसल पैना होते हैं ये लाल किताब के अंदर जोतिश का नियम है तो इसका पूरा-पूरा संबंध चौथा घर यानि कि पर्स इसके साथ है तो आप देखिए कि फसल उगाने के लिए घर में सम्रदी लाने के लिए अब ऐसी अवस्था के अंदर जो तकलीफ देखिया है बुद्ध जंदरमा से दुश्मनी करते है तो ऐसी अवस्था के अंदर किसी भी परकार के राख रखना बबूती रखना पर्स के लिए सबसे अश्ब बाना जाता है और किसी भी तरह की राख या भभूती का पर्स में होना पर्स को खाली करता है उसे भरा नहीं रहने देता हो और किसी ना किसी चीज़ के उपर पैसा खराब होता ही चला जाता है इसके बाद में किसी भी चीज़ की electronic gadget चाहे छोटा सा हो वो पर्स के अंदर अगर आप डालके रखते हैं जिसके अंदर battery cell वगएरा हो ये भी पर्स का दुष्पन है और किसी भी परकार का जंग लगा हुआ लोहा ये अगर आप रखते हैं तो ये भी पर्स का दुष्पन है तो ये चीज़े सक्त वर्जित हैं किसी भी तरह का किसी का दिये हुआ पर्स की खराबी पर्स की खराबी सबसे बड़ी करते हैं द्यान रखे इन चीज़ों को अपने पर्स में बिल्कुल भी ना रखे जनके बारे में गुरुदेव ने बताया है गुरुदेव एक बात बताईए अथिर पर्स अपने पास रखना चाहिए और कैसा पर्स नहीं रखना चाहिए ये जरा दर्श्रको को बताईए इसमें मैं मोटे मोटे तोर पर बता दे तो बटाब कि जिन लोगों के पास अपना मकान नहीं है जिनके आई दिन गाड़ी खराब रहती है इन लोगों को चमड़े का काले रंग का पर्स बिल्कुल नहीं रखना चाहिए और इसमें पैसे बिल्कुल नहीं रखना चाहिए जिल लोगों को अपने ग्यान पर शक रहता है, जो बेव मतलब की हांकते हैं, लोगों को जूट बोल करके अपना ग्यान पर दर्शित करते हैं, और सच का उनको भी नहीं पता होता, इनको चमडे का पीले रंग का पर्स बिलकुल नहीं रखना चाहिए, बहुत बहुत खराप नहीं है, इनको कपडे का मल्टी कलर पर्स रखना इनके लिए भी वर्जित है, तो इनका खास अगर आप ख्याल रखोगे, तो जिलगी के अंदर शुबता रहे, तो बस ऐसे पर्स से परहेज करना चाहिए, बाकि आप को किसी भी तरिके का पर्स रख सकते हैं, किसी भी रं फोड़ करके आया है, यह आपके लिए बहुत ही शुब शगन है, पर्स का गिफ्ट होना, यानि कि शनी देव आपके घर के अंदर आया है, अगर वो चमड़े का आया है, तो समय लो शुकर देव तुमारे घर पर आ लिए, तो एसे में यह पापी ग्रहों से संबन देता है और लाल किताब कहती है, कि अगर जनम कुडली के अंदर पापी ग्रैप प्रबल हों, तो इनसान कुछ न कुछ करके अपने लिए धन महिया करवा ही लेगा, अच्छा करेगा, जब पर्स आता है, तो आप समय लिए मकान बनने लगा है, रिपेर होने लगा है, मकान के सुक बनने लगा है, गाड़ी बनने लगी है, और कोई ना कोई सुक सुधाओं की चीज़े अब आपके घर पे बढ़ने लगा है, तो इसलिए पर्स का गिफ्ट मिलना बहुत ही शुब होता है, तेक है, और जिन लोगों को मकान के संबने दिक्कत आ रही है, जिन लोगों के घर पिकलेश रहते हैं, जिनके घरों में बीमारी ये रहती हैं, अब जिनके घर के अंदर नेक्टिविटी बढ़ती चली जा रही है, एक दूसरे में कमी निकालने का महौल बढ़ता चला जा रहा है, इन लोगों को एक अच्छा काला चमड़े का पर्स ले करके, ये अगर किस को भी गिफ्ट करते हैं, तो सामने वाले को नुकसान नहीं होगा, लेकिन अपने घर से ये नेक्टिविटी और बुरा पन सारा निकल जाएगा, स्वास्ते आने लगेगा, कामकास बनने लगेगा, और जो पानी की तरह पैसा बैह रहा था, वो सब अपने आप थमने लगे चोथे घर के अंदर ब्रस्पती बहुत ही शुब मने जाते हैं, लेकिन नए-नए आइडिया, नए-ने चीजों को अपनाना और उनको अपना करके धन कमाना ये जनमकुली के अंदर चोथे घर का सूरे देविये काम करते हैं, तो चोथे घर में सूरे भी शुब है, सारी की दुकान से मिलेगा, भोज पतर लेके उसको फोल्ड करके उसको एक डिबिया रूमा बनाएं और उसको पीले कपड़े के अंदर केसर थोड़ा सा डाल के उसके अंदर थोड़ा केसर भी डाले और उसको फोल्ड करके, सिलाई करके, अगर आप अपने पास रखने वा करके तरक संगत उसको बहुत धंका जवाब देना शुरू करतेंगे जो भी पैसा आप उस पर्स में ले जाकर करके खर्चने लगे हैं उसे बड़ा सोच समझ के खर्च करके आएंगे और जहां मर्जी जाए कितने भी खर्चे के काम हो इस पर्स में नोट आप बचा करके ही घ अपार्धन की असल प्राप्ति होगी तो गर आप जीवन में कामियाबी चाहते हैं अपार्धन और लाप चाहते हैं तो गुरुदेव के बताय हुए उपाई जरूर करें उमीद करते हैं आज का विश है आपको पसंद आया होगा कल आपके सामने लेकर आएंगे एक और वि ना भूले फिलाल समय हो गया है आपसे इजाजत लेने का आप बने रहे हमारे साथ और हमारे एस्टो साइंटिस्ट गुरुदेव जीडी वश्टिश जी के साथ देखना ना भूले एस्टो साइंस रोजाना सुभे आठ पचे नमस्कार